प्रणाम आज हम बात करेंगे मदु यानिके शेहद की कृष्ण मिरच से नव लावे गोरो चन मदु माही पिसावे सांज सवेरे अंजन करनो देवा दिक उन माद हुँ हरनो तुरंत जले हुए शरीर पर शेहद का लेप कर देने से जले का घाओ अच्छा हो जाता है दात के मसूडे के उपर मदु से तरकिया हुआ रूई का फुवा रखने से दात के कीड़े मर जाते हैं और दात दर्द ठीक हो जाता है एक दो तोले शेहद प्राहते उठकर चाट लेना चाहिए वे दिन में दो बार चाटने से कफ छट जाता है खासी दूर हो जाती है मदु स्वादिष्ट रक्त पितनाशक मुत्रोरदक भारी पाक में मदुर और शीतल है एक वर्ष पुराना मधु यानि के शेहद रूखा, संकोचक, मेद रोक को नाशक है क्योंकि हम बात करते हैं आपकी सेहत की आप देखते रहिए एक चुटकी सेहत की प्रणाम